आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि kidney का कौन सा रीजन एक कोन शेप्ड स्ट्रक्चर से बना होता है जिसे हम कहते हैं रीनल pyramids. फर्स्ट ऑप्शन है कॉर्टेक्स, सेकंड है बाउमेंस कैप्सूल, थर्ड ऑप्शन है मेड्यूला और फोर्थ है रीनल पेल्विस। तो दोस्तों अगर हम बात करें kidney की, तो जैसे कि सभी को पता है kidney कैसे शेप की होती है, बीन शेप्ड का एक ऑर्गन होता है और ये excretory सिस्टम का एक ऑर्गन होता है। और इसके पास क्या होता है, हम कह सकते हैं एक आउटर एरिया होता है और उस आउटर एरिया को हम क्या कहते हैं, उसे हम बोलते हैं कॉर्टेक्स। अब अगर हम बात करें जो इनर रीनल मेड्यूला जो होता है, इनर रीनल मेड्यूला जो इसके अंदर होगा kidney के अंदर, वो किससे मिलकर बना होता है, तो हम कह सकते हैं वो मिलकर बना हुआ होता है seven, let us write here, seven cone shaped, cone shape के कुछ रहते हैं सेवन स्ट्रक्चर, और उन स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं हम, रीनल pyramids. क्या बोलेंगे उन स्ट्रक्चर को, रीनल pyramids. और किसके साथ रहता है, विद द ट्यूब्स, उन ट्यूब्स के साथ बना रहता है जो विजिबल रहते हैं, या फिर हम कह सकते हैं जिसके थ्रू हम कह सकते हैं कलेक्शन ऑफ नेफ्रॉन्स जो है वो। तो हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था कोन शेप्ड का क्या रहता है, तो ऑब्वियसली क्या क्या चीज़ बनी रहती है कोन शेप से, तो इनर रीनल मेडुला जो रहता है वो seven cone shaped renal pyramid से मिलकर बना होता है। इसलिए हमारे क्वेश्चन का आंसर है सी, दैट इज मेडुला, या फिर अगर हम चाहें तो इसे बोल सकते हैं inner renal medulla. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।